आओ बच्चों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम गणित की दुनिया किताब का पहला पाठ कर रहे थे, जिसका नाम है अंकों का खेल। तो चलिए आगे बात करते हैं। आओ सीखें संख्याओं की तुलना। अध्यापक अपने दोनों हाथों में अलग अलग गिनती के चौक के टुकड़े लेकर बच्चों को दिखाते हुए अनुमान लगाने के लिए कहते हैं, किस हाथ में अधिक चौक के टुकड़े हैं और किस हाथ में कम। तो अब टीचर के हाथ में चौक के टुकड़े हैं और वो बच्चों को अनुमान लगाने को बताते हैं कि आप देख के बताइए कौन सा हाथ भरा हुआ लग रहा है और कौन से में कम लग रहे हैं चौक। तो ये टीचर ने पूछा है, मेरे किस हाथ में चौक के अधिक टुकड़े हैं? अब बच्चा देखता है और वो घबरा जाता है कि मैडम मुझे कैसे पता कि आपके किस हाथ में ज्यादा टुकड़े हैं, ये तो थोड़ा मुश्किल सवाल है। तो फिर टीचर बोलते हैं, अब देखते हैं कि किस हाथ में चौक के अधिक टुकड़े हैं। मेरे बाएं और दाएं हाथ में चौक के कितने टुकड़े हैं? तो बच्चा बोलता, बाएं में तीन, दाएं में दो। फिर टीचर पूछते हैं, किस हाथ में चौक के अधिक टुकड़े हैं? तो बच्चा बोलता है, मैडम तीन तो दो से ज्यादा होता है। तो बाएं हाथ में चौक के टुकड़े अधिक हैं, यानी कि बाएं हाथ में ज्यादा टुकड़े हैं। अध्यापक अलग-अलग वस्तुओं और अलग-अलग मात्रा के साथ उपयुक्त गतिविधि करवाएं। अध्यापक ब्लैक बोर्ड पर समझाएं लिखकर कम अधिक संख्या के बारे में बताएं। बच्चों यहाँ पर कम अधिक यानी कि देखिए, अगर मैं आपसे बोलूं पांच या छह, दोनों में से छोटा कौन सा है, तो आप बोलेंगे छह से पहले पांच आता है तो पांच जो है वो छोटा है। अगर मैं बोलूं छह और सात में से बड़ा कौन सा है, तो जो बाद में आता है वो क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। ठीक है बच्चों, आसान है ये। देखती हूं आपसे पूछ के। अब आप मुझे बताइए दो और तीन में से बड़ा कौन सा है, ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, तब मुझे पता चलेगा कि आपको समझ में आया या नहीं। मैं सवाल दोहराती हूं, दो और तीन में से बड़ा कौन सा है। ठीक है, आगे है, प्रत्येक समूह के चित्रों को गिनो, लिखो और बड़े अंक पर गोला लगाओ। तो बच्चों, यहाँ पर पहले इस समूह को गिनेंगे, फिर इस समूह को गिनेंगे और जो बड़ा होगा उसके ऊपर हम क्या लगाएँगे, एक गोला लगाएँगे। शुरू करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। यहाँ आठ है। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। छह। आप बड़े अंक पे गोला लगाओ। छह बड़ा है या आठ? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ। कौन सा बड़ा है, आठ या छह? बाद में कौन सा आ रहा है? आठ आ रहा है, तो आठ बड़ा हो जाएगा बच्चों छह से। आगे एक, दो, तीन, चार, पांच। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। ये आ गया छह। अब पांच और छह में से बड़ा कौन सा? ये रहा पांच, ये रहा छह। ये छह बड़ा है क्योंकि ये बाद में आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, छह पे गोला लगा देंगे। ऐसे ही प्रत्येक समूह के चित्रों को गिनो, लिखो और छोटे अंक पर गोला लगाओ। अब हमें बोला गया है छोटे वाले अंक पे हमें गोला लगाना है। चलिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। यहाँ है आठ सितारे। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह सितारे। अब आठ और छह में से छोटा कौन सा है? ये रहा छह और ये रहा आठ। दोनों में से जो जीरो की तरफ को होता है, एक की तरफ को होता है, वो छोटा होता है बच्चों। तो यहाँ पर छह जो है वो छोटा आएगा, तो मैंने छह पे गोला लगा दिया। अब गिनते हैं अगली वस्तु। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात। सात हो गए। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। ये हो गए आठ। छोटा कौन सा है, सात या आठ? ये रहा सात, ये रहा आठ। पहले कौन सा आता है? सात। तो सात क्या है यहाँ पर? छोटा, और इस पे मैंने लगा दिया गोला। आगे है आओ करें। बड़े अंक और छोटे अंक में समझ लो तुम टक्कर। बड़े अंक को ढूंढकर लगाओ उस पर गोल चक्कर। तो समझ लो छोटे और बड़े में एक टक्कर है, हमें बड़े वाले को ढूंढकर उस पे एक चक्कर लगाना है। तो शुरू करते हैं, पहले गिनती लिख लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ। बच्चों हमें किस पे गोला लगाना है? बड़े वाले पे।
आठ और तीन, ये रहा आठ, ये रहा तीन। ज़ीरो जो है या शून्य जो है वो एक से पहले आता है। तो जो भी अंक शून्य के नज़दीक होगा वो छोटा होगा और जो शून्य से दूर होगा, ज़ीरो से दूर होगा, वो बड़ा होगा। देखिए, आठ और तीन, आठ और तीन में से तीन जो है वो ज़ीरो के पास है तो वो क्या हो जाएगा हमारे पास छोटा, और आठ जो है वो दूर है तो वो क्या हो जाएगा बड़ा। अगला है दो और पाँच। अब आप मुझे बताइए दो और पाँच में से कौन सा अंक है जो बड़ा है? तो हमारे पास बड़ा कौन सा है? पाँच। इसी प्रकार बच्चों, अगर चार और तीन दिया गया है तो हम पहले तीन और ये रहा चार, बड़ा कौन सा है? चार, क्योंकि वो तीन के बाद आ रहा है। वैसे ही सात और आठ, बड़ा आठ है, ये रहा गोला। अगला पूछा गया है नौ और छह, नौ और छह, बड़ा कौन सा है बच्चों? नौ। तीन और आठ, ये रहा तीन, ये रहा आठ, बड़ा कौन सा है? आठ। है ना आसान बहुत ज्यादा? चलिए इसी से आगे बढ़ते हैं। छोटे अंक और बड़े अंक में समझ लो तुम टक्कर, छोटे अंक को ढूंढकर लगाओ उस पर चक्कर। अब हमें छोटे वाले को ढूंढना है। नौ और छह, मैं यहाँ लेके जाती हूँ नौ और ये रहा छह। छोटा कौन सा है? जो जीरो के पास है, जो शून्य के पास है, तो मैंने छह पे टक्कर एक गोला लगा दिया क्योंकि छह ने नौ को टक्कर दे दी। तीन और पांच, ये रहा तीन, ये रहा पांच। तो बच्चों छोटा वाला कौन सा है जो शून्य के पास है? तीन। चलिए तीन पे लगा देती हूँ चक्कर। नौ और दो, ये रहा नौ और ये रहा दो, तो दोनों में से छोटा दो जो शून्य के पास है। सात और पांच, ये रहा सात, ये रहा पांच। तो बच्चों दोनों में से छोटा कौन सा आएगा, सात या पांच? बिल्कुल पांच आएगा क्योंकि पांच पहले आता है। चार और छह, ये रहा चार, ये रहा छह, कौन से वाला छोटा है? चार। दो, और बच्चों ये गलती से दो लिखा गया, यहाँ सिर्फ सात आएगा, आप भी अपनी किताब में ठीक कर लीजिएगा। दो और सात में से छोटा कौन सा है? ये रहा हमारे पास दो और ये रहा सात। दो और सात ही था तो दोनों में से छोटा कौन सा है बच्चों? दो। शाबाश, ये रहा दो। तो इस तरीके से हमें पता लगता है कौन सा छोटा है अंक और कौन सा बड़ा है। ये तो बहुत आसान है बच्चों। आगे बढ़ते हैं, आओ सीखें। बराबर, बाएं हाथ की पांच उंगलियां, दाएं हाथ की भी पांच उंगलियां, पांच पांच उंगलियां दोनों हाथ की। तो फिर एक बच्चा बोलता है बराबर हुई तो ये ना तो कम है ना अधिक, ना कम ना ज्यादा, ये तो बराबर हुई। देखते हैं जैसे ये घड़ी, एक दो तीन, एक दो तीन, हो गया ना बराबर। एक दो एक दो, ये भी दो और ये भी दो, तो दोनों क्या हो गया बच्चों? बराबर। अब आओ करें, यहां पर बताया गया है नौ से एक उल्टी गिनती तक गिनो और लिखो। अब नौ से लेकर एक तक की उल्टी गिनती पहले हम गिनेंगे और फिर लिखेंगे, यानी कि एक से नौ नहीं, हमें वापस नौ से पीछे जाना है। चलिए शुरू करते हैं उंगलियों पे गिनना। सबसे पहले है एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ये रहा नौ। उसके बाद एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ, एक दो तीन चार पांच छह सात, एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार, एक दो तीन, एक दो, दो उंगलियां हुई और यहां पर सिर्फ एक। तो आओ बच्चों अब उल्टी गिनती यहां लिख भी लेते हैं एक बार, क्योंकि हम पीछे जा रहे हैं बच्चों, ठीक है। पीछे की ओर कदम गिनते हुए उल्टी गिनती गाएंगे। नौ आठ सात छह पांच चार तीन दो एक। ठीक है बच्चों, तो ये हुआ आज का पाठ। अब हम अगली क्लास में मिलेंगे, तब तक आप उल्टी गिनती जरूर याद कर लीजिएगा और अपना ध्यान रखिए।